Hello guys, welcome back to my channel way to success. Guys, आप सभी लोगों को पता है कि अप्रैल का स्टार्टिंग हो चुका है और सिस्टम के नोटिफिकेशन के मुताबिक सिस्टम ने बताया था कि एक अप्रैल से जो है सिस्टम अपने चौथे चरण में प्रवेश करने जा रहा है, जिसके तहत सिस्टम एक नया रैंक एमराल्ड रैंक जो है लॉन्च करने जा रहा है सिस्टम, जो एक हज़ार डी पी से अपग्रेड होगा। इसके अलावा वेबसाइट और एप्लीकेशन जो है नए अवतार में देखने को मिलेगा। सो गाइज, सिस्टम के नोटिफिकेशन के हिसाब से सिस्टम ने कुछ कुछ चेंजेस करना शुरू कर दिया है वेबसाइट में। इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि सिस्टम ने क्या-क्या चेंजेस किए हैं और क्या-क्या बदलाव हो रहे हैं सिस्टम में। सो आप सभी लोगों से गुजारिश है कि वीडियो में लास्ट तक बने रहें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ साथ बेल वाले आइकन को भी दबा लें ताकि आगे मैं जैसे कोई नया वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो आइए गाइज, बिना देर के हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइज, सबसे पहले मैं आप लोगों को ले चलूँगा अपने आईडी के ऊपर। आईडी को लॉगिन कर लिया हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, थोड़ा सा हाईलाइट करता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए, सिस्टम ने सबसे पहले तो यहाँ पे पहले एक ही पासबुक था ओनली, अभी एक पासबुक ओल्ड करके दे दिया है। यानी इसमें ओल्ड पासबुक में क्या है और नया पासबुक में क्या है, ये मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं ओल्ड पासबुक को ओपन करूँगा। ओल्ड पासबुक में आपका एक अप्रैल तक जो भी डाटा है, एक अप्रैल 2022 तक का पूरा डाटा आपको ओल्ड पासबुक में मिलेगा। जी हाँ गाइज, अभी तक आपने जो भी लेन देन किया है पूरा डाटा आपको ओल्ड पासबुक में मिलेगा। और आज से यानी एक अप्रैल 2022 से जो भी आप लेन देन करेंगे वो पूरा एंट्री आपको न्यू पासबुक में मिलेगा। ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये रहा ओल्ड पासबुक और नया जो पासबुक लॉन्च हुआ है उसमें अंतर। इसके साथ और भी बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। अब यहाँ पे जो बंकी कार्ड आप देख रहे हैं, बंकी कार्ड में भी थोड़े बहुत आज चेंजेस देखने को मिले हैं। बंकी कार्ड में क्लिक करके ओपन करता हूँ। अब देखिए, यहाँ पे पहले ये चीज़ें शो नहीं करती थी, जो आज ये शो कर रहा है। देखिए यहाँ पे एग्जिस्ट कार्ड है, यहाँ पे आप जो है कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, जो अभी फ़िलहाल इसमें नहीं दिखा रहा है, इसमें कार्ड आएंगे। ठीक है, आप अपने हिसाब से जितने का कार्ड जो है सेलेक्ट करना है, शायद पंद्रह डीपी से तीन हज़ार डीपी तक का कार्ड आएगा। तो जो भी कार्ड आपको सेलेक्ट करना है वो कार्ड आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और वो कार्ड आप ले सकते हैं। और ये एक्सचेंज डीपी टू कार्ड है, मतलब आपको अपने कार्ड में जो आपका कार्ड मिलेगा उसमें डीपी ऐड करने के लिए, ये एक्सचेंज करने के लिए ये है। यहाँ पे आप क्वांटिटी डीपी का डालेंगे और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पे क्लिक करेंगे और लास्ट पे यहाँ एक्सचेंज नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो डीपी है वो एक्सचेंज हो जाएगा, यानी आपके जो कार्ड है उस कार्ड में ऐड, ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा और मैं आपको ऊपर करके दिखाता हूँ। जो लोग भी बंकी कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ से बंकी कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। बाई बंकी कार्ड, यहाँ से बंकी कार्ड आप बाई कर सकते हैं। तो ये सब फीचर्स जो है कुछ चेंजेज हुआ है। इसके अलावा गाइस, इसके अलावा एक और चेंजेज मैं आप लोगों को लगे हाथ दिखाता हूँ, बने रहिए आप लोग। अभी डाउनलाइन यूज़र में मैं ओपन करता हूँ। डाउनलाइन यूज़र में एक चेंजेस हुआ है गाइज, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि जो पहले हम पिन से आईडी एक्टिवेट करते थे, यहाँ गाइज यहाँ पे पहले आता था एक्टिवेट विथ पिन, अभी एक्टिवेट नाउ लिख रहा है। अभी एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करने के बाद से, एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करने के बाद से देखिए क्या लिख के आ रहा है, are you agree to activate user thirty D P. यानी अब पिन के जगह पे जो है आपकी वैलेट में थर्टी डी पी चाहिए और आप यहाँ से भी आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ से आईडी एक्टिवेट करने का फ़ायदा क्या है, जैसे आप पहले किसी पर्सन का आईडी मान लीजिए ओटीपी नहीं आ रहा है, वेरीफाई नहीं हो पाया, तो आपको पिन बनाना पड़ता था, फिर पिन बनाने के लिए ट्रांजैक्शन पासवर्ड वगैरह की ज़रूरत पड़ती थी। तो इसमें कोई ट्रांजैक्शन पासवर्ड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपकी आईडी पे थर्टी डी पी है, आप अपने डाउनलाइन यूज़र में जाइए और डायरेक्ट जो है यहाँ पे क्लिक करके एक्टिवेट नाउ पे, एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और फिर आर you sure वहाँ पे ओके कर देना है, आपको आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। तो ये आज कुछ चेंजेस देखने को मिला है सिस्टम में गाइज। तो अभी आगे जो है बहुत सारी चेंजेस देखने को मिलेंगी और सिस्टम का नोटिफिकेशन के मुताबिक जो है एमराल्ड रैंक पे भी बात कर लिया जाए। एमराल्ड रैंक एक तारीख के बाद कभी भी सिस्टम लॉन्च कर सकता है। जी हाँ गाइस, एमराल्ड रैंक जो है वो एक अप्रैल के बाद कभी भी सिस्टम लॉन्च कर सकता है। एक अप्रैल हो चुका है। और तो अब आप लोग जो भी लोग भी एमराल्ड रैंक करना चाहते हैं, जो लोग भी एमराल्ड करने की इच्छा रखते हैं, वो अपने वैलेट में एक हज़ार डीपी का जो है मैनेजमेंट करके, व्यवस्था करके ज़रूर रखें। और एक चीज़ ध्यान ज़रूर रखें कि आप लोग किसी भी रैंक को अपग्रेड करने के लिए कोई भी अनऑथराइज तरीका उपयोग ना करें। अनऑथराइज तरीका से मतलब मेरा ये है कि कहीं से लोन लेके, गहने गिरवी रख के, खेत बेच के या इधर उधर करके बिल्कुल भी अपना रैंक अपग्रेड ना करें। हाँ, यदि आप जो है उस योग्य हैं कि आप उतना पैसा लगाने में आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है या आपको इस पैसे का अगले दो से तीन साल तक कोई रिटर्न ना आए तो भी आपके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आप इसमें इन्वेस्ट करें। अन्यथा आप सिस्टम से अर्न करें और सिस्टम से अर्न करके अपने रैंक को अपग्रेड करें। सो गाइज, एमराल्ड रैंक में भी काफ़ी जो है इस बार भी लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और मैक्सिमम लोग अभी से एक एक हज़ार डीपी लेके रख लिए हैं, जिसमें एक मैं भी हूँ। मैं भी अपने आईडी पे जो है एक तारीख से पहले से ही एक हज़ार डीपी लेके रख लिया हूँ और एक हज़ार डीपी मिनिमम जो है होना चाहिए, क्योंकि सिस्टम जो है कभी भी अपग्रेड में जाएगा और उसके बाद से एमराल्ड रैंक लॉन्च कर देगा। हालांकि सिस्टम टाइम देगा, नोटिफिकेशन भी देगा, देना चाहिए, लेकिन इस हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि सिस्टम ने ऑलरेडी अपना जो है नोटिफिकेशन में दे रखा है कि एक अप्रैल के बाद जो है एक अप्रैल से सिस्टम अपने चौथे चरण में प्रवेश कर रहा है, जिसके तहत एक नया रैंक एमराल्ड रैंक लॉन्च होगा जो एक हज़ार डीपी से अपग्रेड होगा। तो मतलब सिस्टम ने ऑलरेडी अपना नोटिफिकेशन दे भी दिया है, अब सिर्फ एक एक्यूरेट डेट एंड टाइम नहीं दिया है, जो इससे पहले होता था, एक्यूरेट डेट मिलता था आपको, वहाँ पे काउंटडाउन टाइम टाइमर लगता था काउंटडाउन का, जो पिछली बार एक्सेल शेयर किए हैं उन सभी लोगों को पता है कि कैसे दो दो बार जो है सिस्टम क्रैश हो गया था टाइमर के बाद से। फिर लास्ट में सिस्टम ने एक नोटिफिकेशन दिया, नोटिफिकेशन पे लोग जो है भ्रमित हुए और भ्रमित होने के बाद से लोग साइड से हटे। जैसे ही लोग साइड से हटे, भीड़ कम हुआ, सिस्टम ने एक्सेलसियर को पुश कर दिया और जो लोग उस टाइम पे भी एक्टिव थे वो लोग जो है एक्सेलसियर में बाजी मार ले गए। तो गाइज इस बार मैं आप लोग से बताना चाहता हूं कि आप लोग बिल्कुल भी बिल्कुल भी ढीला मत पड़िएगा। और यदि आप एमरल्ड को टाइम से हिट करना चाहते हैं तो आप लोग हमेशा एक्टिव रहिएगा। कभी भी सिस्टम जो है एमराल्ड रैंक लॉन्च कर सकता है। सिस्टम में नोटिफिकेशन ऑलरेडी पहले से दे रखा है, तो आप लोग अपनी तैयारी करके रखिएगा हमेशा से। और किस्मत की बात है, यदि जिसका बटन पहले दब गया वो तो रातों रात यहाँ पे करोड़पति बन जाएगा। बट जो थोड़ा लेट भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कम से कम आप यही होगा कि आधा घंटा, पौन घंटा, दस मिनट, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट लेट हो जाएंगे, बट आप उस दिन तो कर रहे हैं। लेकिन रैंक लॉन्च हो रहा है तो दो साल बाद भी लोग अपग्रेड करेंगे, चार साल बाद भी लोग अपग्रेड करेंगे। जैसे पर्ल रैंक आज भी लोग कर रहे हैं, क्वार्ट्ज आज आज भी कर रहे हैं, coral, onyx, amethyst, topaz, ruby सब आज भी लोग कर रहे हैं। प्लान बी में भी एगेट एमेथाइट लॉन्च हुआ था सात फरवरी 2020 को, और अभी 2022 चल रहा है, आज भी लोग कर रहे हैं। ऐसे भी एमराल्ड रैंक को भी आगे भी लोग करेंगे, लेकिन कोई भी नया रैंक जब आता है तो एक बहुत सुनहरा मौका होता है, बहुत ज़बरदस्त मौका होता है। तो इस मौके को यदि संभव हो सके तो ज़रूर आजमाना चाहिए। और मैं तो यही बोलूँगा कि इस मौके को आप लोग ज़रूर आजमाएं, लेकिन साथ-साथ ये भी बोलूँगा कि कोई अनऑथराइज तरीका इसको जो है करने के लिए ना अपनाइए। सो आप लोग बने रहिए मेरे चैनल पे, और मैं आपको इसके मुताबिक जैसे कोई अपडेट आता है आपको इन्फो करता रहूँगा टाइम टू टाइम. तो थैंक यू दोस्तों। यदि आप अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और आप लोग को एमराल्ड रैंक के जो भी ताज़ा अपडेट आएगा टाइम टू टाइम मिलता रहेगा इस चैनल से। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।